थेंक्यू मैं कलकाता वेस्ट बेंगल मॉंडो नर्सरी का तरफ से देखा रहा हूं देखिए थाई वाइट जमुन का बगीचा इसमें देखिए कितना अच्छा फॉल आया है बहुत आदमी बोल बताता है फॉल का आएगा भाया और फॉल भी नहीं आ सकता है कितना दिन में पॉल आएगा बहुत कुछ बात करता है यह फॉल का एक एक वेट तिली से चलिज गरम तक होता है यह थाई भराइटी का है वाइट जमुन खाने का मैं भी खाया हूं अभी फिर भी मनें अभी तक हर्वेस्टिंग पूरा कंप्लेट नहीं हुआ फॉल फिर भी खाया हूं जैसा बिलग जमुन खाने के लिए जैसा लगता है यह भी खाने के लिए ऐसा ही शाद लगता है इसका खाने के लिए बिलग जमुन का तरह तो ऐसा यह थाई तीन साल का हो गया तो एक एक विड में बहुत अच्छा फॉल आया बहुत फॉल आया लेकिन इस पिरे ज्यादा नहीं करने का बजाए और बारिश ज्यादा होने का बजाए थोड़ा फॉल खराब हो जाता है और कुछ नहीं है जैसा यह महरस्ट का महरस्ट में खेती करने के लिए बहुत अच्छा होगा अंदरा में गुजराट में यूपी में ज्यादा जिदर ज्यादा बारिश नहीं हो बख कर रहा हूं लेकिन इसका पोदा इतना ज्यादा अबेल अबेल नहीं है यह पोदा लेने के लिए 15 दिन पहले कम से कम बुक करना पड़ता है अभी भी है थोड़ा पोदा एदे को इपकल देखा रहा हूं देखिए मैं कलकाता वेस्टर मंगल मोंडोल नार्शरी से बोलना हूं चाकला मेरा गाउं है चक्षा